दोस्तों, अगर मैं आपको बोलूं कि 98.47% लोग ये नहीं मानेंगे कि ओला कंपनी ने 10 महीने के अंदर अच्छी खासी ग्रोथ की है, बट ये फैक्ट बात है कि कंपनी ने काफ़ी अच्छी ग्रोथ की है इन 10 महीने के अंदर। 10 महीने क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि कंपनी को आए हुए एक साल ही हुआ है और डिलीवरी करना इन्होंने जनवरी से स्टार्ट किया है। बट उस हिसाब से देखेंगे जो ग्रोथ है, जो स्टार्टअप कंपनी के हिसाब से ग्रोथ होती है वो बहुत ही मैसिव है। अगर मैं सेल्स की बात करूँ वो तो हर महीने अच्छे देखने को मिल ही रही है, बट इनका जो प्रोडक्शन है, जो इनका फ्यूचर फैक्ट्री में हो रहा है, वो बहुत ही खतरनाक तरीके से हो रहा है। अभी रिसेंटली मैंने एक एथर के ऊपर वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि एथर कंपनी ने फाइनली 50,000 वी गाड़ी को बनाया एंड उसको सेल आउट करके डिलीवरी करी। बट ये तो ईथर की कहानी है जो काफ़ी समय से इंडियन मार्केट में है। हम बात कर रहे हैं ओला कंपनी जो जस्ट 10 से 11 महीने पहले आई है इंडियन मार्केट में, एंड उन्होंने कल 1 लाख वी यूनिट जो गाड़ी है उसको बनाया फैक्ट्री में एंड उसको निकाला है फैक्ट्री से। तो समझ सकते हैं 1 लाख गाड़ियाँ ये डेवलप कर चुके हैं पिछले 10 महीने से। ये एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है एक स्टार्टअप कंपनी के लिए, और इस टाइप का जो माइलस्टोन है अभी तक कोई भी कंपनी अचीव नहीं कर पाए। हालांकि काफ़ी कंपनियां 1 लाख के ऊपर डेवलप कर चुकी है, बट इतने कम स्पैम में इतनी गाड़ियां डेवलप करना ये सिर्फ ओला ही कर पाया। हालांकि ओला का जो फ्यूचर था वो इतना ब्राइट नहीं था इनिशियल में, काफ़ी ज़्यादा इश्यूज थे, लाइक फायर इंसिडेंट सुनने को मिला था, उसके बाद रेंज का इशू सुनने को मिला था, उसका सॉफ्टवेयर नहीं मिलने के कारण काफ़ी लोग परेशान थे, उससे बहुत सारे ड्रॉबैक देखने को मिले। इवन जो लोगों को इश्यूज हुए थे गाड़ी में फिट एंड फिनिश क्वालिटी के ऊपर, उसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा इश्यूज हुए थे। बट कंपनी ने धीरे धीरे करके उसको स्ट्रीमलाइन किया है। अभी भी स्ट्रीमलाइन नहीं हुई है बट उसको कर रही है धीरे धीरे। और ये चीज़ इनके सेल्स और इनके प्रोडक्शन में देखने को मिलती है कि हाँ चीज़ों को और अच्छे से वो इंप्रूव कर रहे हैं। बट हाँ ये नहीं बोलूँगा कि 100% इंप्रूव्ड है, but they are improving. But मैं अभी ओला गाड़ियाँ सजेस्ट करता हूँ काफ़ी लोगों को। तो देखा जाए तो यस, जो जर्नी है ओला की वो बहुत सही रही है 10 महीने के अंदर। उतार चढ़ाव देखा है इस कंपनी ने, इस कंपनी के मालिक ने भाविश अग्रवाल जी ने, जो उन्होंने अचीव किया है वो देखने वाली बात है। ये संघर्षपूर्ण जर्नी था इनके लिए और ये आगे और भी अचीव करने वाले हैं। नवंबर में इन्होंने 1 लाख करा है, इनका टारगेट है 2023 तक लगभग 10 से 15 लाख गाड़ियां इंडियन मार्केट में सेल करना। और इसका कुछ उन्होंने Twiter पे ट्वीट भी किया है कि हाँ उनके टारगेट्स क्या है। सो लेट्स सी क्या होता है। बहुत जल्दी जिस हिसाब से ये ग्रो कर रहे हैं इंडिया में, तो हर जगह आपको ओला की गाड़ी देखने को मिल सकती है। सो, आज के वीडियो बस इतना ही था। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर देना, नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना, और अच्छे तो प्लीज शेयर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।